हो अभी लुकल हलो नमस्कार दोस्तों मैं हूं उसलो हो चुका है तो ऐसे में दोसे दोस्तो अगर इसे मैं चाहू की पहले जैसे नया हो जाए, बूस्ट हो जाए, एकदम फास्ट अच्छे से चले, तो इसके लिए दोस्तो आप लोगों ने भी कही सारे वे ट्राइ किया हो लाइक अप्लिकेशन को इंस्ट्रॉल किया होगा, उससे ट्राइ किया होगा कि फास्ट हो जाए लेकिन नहीं होता है लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हो कि बीना कोई application डाउनलूड कि आप अपने mobile phone वे एकदम फास्ट कर दो, बूश्ट कर दो, एकदम मतलब नए जैसा बना दो तो इसके लिए आप इस वीडियो को जरूर एंड तक देखो, इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको ऐसी कुछ setting बताऊँगा जिसको अगर आप कर लेते हो तो आपका mobile phone पूराना है, एकदम मतलब कि नए जैसा हो जाएगा इकदम फास्ट चलने लगेगा, तो उसके लिए क्या करना होगा, आइए मैं आपके इस वीडियो में बता देता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को क्लिक करके लाइक कर दो और हाँ पे दोस्तों, रेड वाले बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर दो, साथी साथ इस बेल आइकोन को आल पे क्लिक कर दो और इतना ही नहीं दोस्तों, आप नीचे comment box में अपना opinion जरूर दें, कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी सो गैस, कैसे हमारा phone fast होगा, आइए मैं आपको एक एक करके सभी setting बता देता हूँ सो उसके लिए हम अपने mobile phone के setting में जाते हैं, और आपको पहले मैं बता दू, जो भी setting में बताओंगा और सबको आपको अपने phone में करना है, कोई भी एक setting में समत करना, एंड वीडियो को continue देखना, skip कर दोगे तो आपका phone slow रहेगा, faster नहीं होगा, सबसे पहला जो step है दोसो, उसके लिए दोसो आपको अपने phone के storage में जाना है सो यहाँ पे मैं search कर लेता हूँ storage, सो यहाँ पे देखते हैं, कहाँ पे है मेरा setting, यहाँ पे आपको storage सर्च करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको storage वाला setting मिल जाएगा, इसे आपको on करना है अब यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है यहाँ पे आपके mobile phone की सभी storage दिखाई देगी तो सबसे पहला जो काम करना है जो आपके phone को slow बनाता है ओ है phone का cash जान दोस्तों यह जो cash data है यह आपके phone को काफी ज्यादा slow कर देता है तो आपको करना क्या है इसे पूरा का पूरा यहां से clean कर देना है यह step आपको जरूर से जरूर करना है अब आप यह सोचोगे कि इससे कोई फायदा नहीं होगा तो दोस्तों आप गलत हो एक बार इसे cache को clear करो उसके बाद जो जो setting मैं बताऊंगा वो सब को कर लो उसके बाद खुद आप देखना आपके phone का जो मतलब की storage है साथी साथ जो slow iPhone वो भी fast हो जाएगा अब आप देख सकते हो हमारा cache data clean हो चुका है उसके बाद दोस्तों आपको यहां से back जाना है यह हो गया हमारा सबसे पहला step यह step आपको कर लेना है उसके बाद जो दूसरा step है दोस्तों वो हमें मिल जाता है हमारी chrome browser में जहां दोस्तों क्योंकि हम सभी लोगों का यह एक default browser होता है जिसे हम सबसे ज़्यादा use करते हैं उसके बाद दोस्तों आपको यहां पे आना है वो सब यहां पे आपको दिखाई देंगे तो आपको यह सभी side को delete कर देना है जहां दोस्तों यह आपके phone को काफी ज़्यादा slow कर देते हैं तो आप please इसे delete कर दो यहां पे आप जैसा की देख सकते हो ऐसे आप इसे clean कर सकते हो बहुत ही simple है तो जितनी भी चीजे हैं आप इसे clean कर दोगे उसके बाद दोस्तों आपका phone में काफी ज़्यादा बोल सकते हैं बूश्ट आ जाएगा तो यह step आपको पूरा का पूरा कर देना है यह हमारा दूसरा step हो गया उसके बाद आएए मैं आपको तीसरा step बताता हूँ एंड यह सबसे ज़्यादा important है यह आपको जरूर से जरूर अपने phone में करना है उसके लिए आपको setting में जाना है setting में जाने की बाद दोस्तों आपको अपने phone का developer option सर्च करना है सो यहाँ पर मैं search कर लेता हूँ developer सो यहाँ पर हमारा मिल गया देख सकते हो ओपर ही है सो इसे हमें on करना है इसे on करने के बाद दोस्तों आपको नीशान है आपको मैं दिखा देता हूँ तीनो setting कहाँ पर है सो यहाँ पर आप देख सकते हो यह रहा setting इसे off भी नहीं करना है 0.5x पर करना है यहाँ पर आप देख लिजे यह आपको कर देना है तो यह final setting है यह तीनो setting करने के बाद दोस्तों मेरी इतनी guarantee है कि आपके phone में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपका phone मेरे phone की तरह slow से एकदम ज्यादा fast हो जाएगा जैसा कि आप मेरा phone देख सकते हो कापी ज्यादा fast आप अपने phone को use कर पाओगे जैसा कि समय आप मेरा phone देख रहे हो आप खुद देख लिजे यह कितना पुराना मेरा phone है लेकिन कितना तेजी से work करने लग गया है आप खुद देख सकते हो अपने आखों के सामने आप अपने mobile phone में यह सारी की साही चीजे करके अपने phone को इतना ज़्यादा fast कर सकते हो आप खुद देख लिजे कितना तेजी से मेरा phone पहले से तेज हो चुका है आप अपने phone को बूश्ट कर सकते हो बिना कोई application की मदस से वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर करना और हमाई शेनल को सुस्क्राइब कर देना थैंक्यों दोस्तों बाइबाए और टेक केर